हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे सोया मिक्स पुलाव, बहुत ही खिला खिला, वो भी कढ़ाई में। तो रेसिपी को बिना स्किप के पूरा देखें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम चावल को यहाँ पे धो के रख लेंगे। तो एक बड़े से बर्तन में एक गिलास चावल डालेंगे। इसमें अच्छे से पानी डाल करके चावलों को हमें धो लेना है। ध्यान रखिए, सबसे पहले आपको चावलों को धो के रख देना है, उसके बाद ही आपको पुलाव बनाने के लिए स्टार्ट करना है। तो चावलों को मैंने यहाँ पर अच्छे से धो करके रख दिया है। तो अब मैंने यहाँ पर लिया है फूले हुए सोया चंक्स, जिसे मैंने पानी में डाल करके 10 मिनट के लिए फूलने के लिए रख दिया था। साथ ही मैंने यहाँ पर प्याज कटे ले लिए, हरी मिर्च, गाजर, पनीर, मशरूम को मैंने बारीक बारीक काट लिया है। साथ ही मैंने एक कटोरी हरा मटर लिया है। आप चाहो तो कोई भी अपनी पसंद की हरी सब्जियाँ ले सकते हो। अब हम लेंगे एक बड़ी सी कढ़ाई, इसमें मैं डालूंगी 2 से 3 बड़े चम्मच तेल। तेल गर्म होते ही हम सबसे पहले इसमें डालेंगे अपने सोया चंक्स को। सोया चंक्स को डालने के बाद हम इसे अच्छी तरीके से तेल में डाल करके फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारे अच्छे से सोया चंक्स फ्राई हो चुके हैं। सारा तेल को निकाल करके हम इसे एक अलग प्लेट में निकाल के रख लेंगे। इसके बाद हम उसी तेल में डालेंगे अपने कटे हुए पनीर को। पनीर को भी डाल करके हम अच्छी तरीके से दोनों तीनों साइड से अच्छे से पका लेंगे। तो यहाँ पर हमारे पनीर भी अच्छी तरीके से फ्राई हो चुके हैं, तो इन्हें भी हम अलग से एक प्लेट में निकाल करके रख लेंगे। अब हम इसे तेल में डालेंगे कुछ खड़े मसाले, जैसे कि एक तेज़पत्ता, एक टुकड़ा दालचीनी का, 2 लौंग, एक बड़ी इलायची। आप चाहो तो बड़ी इलायची की जगह छोटी इलायची भी डाल सकते हो। साथ ही हम इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच जीरा। जब ये सभी चीज़ें अच्छे से तेल में चटक जाएं तब हम इसमें डालेंगे कटे हुए मशरूम को। मशरूम डाल करके हमें इसे हाई फ्लेम पर पकाना है, जिससे कि मशरूम का पानी जल्दी से सूख जाएगा और मशरूम बहुत ही जल्दी फ्राई भी हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा मशरूम अच्छी तरीके से फ्राई हो चुका है। अब मैं इसमें डालूंगी कटे हुए प्याज। तो प्याज को आप हमेशा लच्छे में काटें, जिससे कि प्याज बहुत ही जल्दी गल भी जाता है और बहुत ही अच्छे से पक भी जाता है। तो जैसे ही प्याज आपका हल्का सा पक जाएगा, अब मैं इसमें डालूंगी अपने कटे हुए गाजर को। गाजर डाल करके हमें इन्हें अच्छे से मिक्स करना है। ध्यान रखें आपको गैस की फ्लेम को मीडियम टू हाई रखना है, लो बिल्कुल ना करें, नहीं तो आपकी सब्जियों में से पानी छोड़ देगा। तो अब हम इसमें डालेंगे हरे मटर। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी ताज़े हरे मटर यूज़ किया है। इसे डाल करके हम अच्छे से सब्जियों के साथ मिक्स कर देंगे और इसे भी हम 2 से 3 सेकंड के लिए अच्छे से पका लेंगे। इसके बाद अब मैं डालूंगी इसमें आधी चम्मच नमक। नमक डालते वक्त आप गैस की फ्लेम को हाई कर दें, जिससे कि सारी सब्जियों का जो पानी है बहुत ही जल्दी सूख जाएगा और आपकी सब्जियां भी काफ़ी जल्दी फ्राई हो जाएगी। जैसे ही सारी सब्जियां फ्राई हो जाए, हम इसमें डालेंगे 2 से 3 बारीक कटे हरी मिर्च को डाल करके सारी सब्जियों के बाद मिक्स कर देंगे। इसके बाद मैं डालूंगी फ्राई किए हुए सोया चंक्स। सारी सब्जियों के साथ डाल करके इन्हें भी अच्छी तरीके से हम मिक्स कर देंगे। अब मैं इसमें डालूंगी भीगे हुए चावल।
तो ध्यान रखिए, चावल डालते वक्त आपको गैस की फ्लेम को लो कर देना है। चावल डालने के बाद आपको इन्हें सारी सब्जियों के साथ अच्छे से मिक्स करना है। हल्के हल्के हाथों से आप मिक्स करें, क्योंकि चावल आपके भीगे हुए हैं तो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो जाते हैं, जिससे कि आपके चावल टूटे ना। तो चावल को डालने के बाद आपको दो से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पर सारी सब्जियों के साथ अच्छे से भुनना है। अब मैं इसमें डालूंगी आधी कटोरी किशमिश। अगर आप चाहो तो डाल सकते हो, नहीं तो आप टोटली इसे स्किप भी कर सकते हो। किशमिश डाल करके सारी सब्जियों को फिर से हम एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब मैं इसमें डालूंगी एक मैगी मसाला का पैकेट, जिससे कि आपके मिक्स पुलाव का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा। मैगी मसाला डालने के बाद इन्हें सारी सब्जियों और चावल के साथ हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और गैस की फ्लेम को हम यहाँ पर लो ही रखेंगे। लो फ्लेम पर हम इन्हें दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। भुनने के बाद अब मैं इसमें डालूंगी पानी। तो पानी मैं यहाँ पर डेढ़ गिलास से थोड़ा सा ज़्यादा पानी डालूंगी, क्योंकि मैंने एक गिलास चावल का इस्तेमाल किया था। अगर आप एक गिलास का चावल ले रहे हो तो आप इसमें डेढ़ गिलास से थोड़ा सा ज़्यादा पानी डालेंगे, जिससे कि आपके जो चावल है बहुत ही अच्छे से पक भी जाएंगे और बहुत ही खिले खिले बनेंगे। तो इस तरीके से आप मेज़रमेंट ध्यान रखेंगे। एक गिलास चावल में आपको डेढ़ गिलास से थोड़ा सा ज़्यादा पानी डालना है तो आपके चावल बहुत ही अच्छे से खिले खिले बनेंगे। तो पानी डालने के बाद अब मैं इसमें डालूंगी अपने फ्राई किए हुए Paneer को। ऊपर से मैं डालूंगी इसमें आधी चम्मच देसी घी, जिससे कि आपके पुलाव का टेस्ट काफ़ी अच्छा आएगा। तो सारी सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद ढक्कन लगा करके इसे एक उबाल आने तक हम इसे पकाएंगे। तो हाई फ्लेम पर आपको इसे एक उबाल आने तक इसे अच्छे से पका लेना है। इसके बाद आपको गैस की फ्लेम को एकदम ही लो कर देना है। गैस की फ्लेम को लो करने के बाद ढक्कन की जो लीड है उसे हम अच्छी तरीके से कवर कर देंगे, जिससे कि अंदर की भाप है जो बाहर ना आ पाए। तो कम से कम आपको पंद्रह से बीस मिनट के लिए इसे लो फ्लेम पर अच्छे से पकाना है। पंद्रह से बीस मिनट के बाद आपको इस तरीके से चम्मच की सहायता से आपको चेक कर लेना है आपके पुलाव सही से पके हैं या नहीं। अगर आपका चम्मच बहुत ही क्लीन आ रहा है, इसका मतलब कि अंदर पानी बिल्कुल भी नहीं है और आपके चावल बहुत ही अच्छे से पके हैं। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ कि हमारे जो पुलाव है कितने ज़्यादा खिले खिले और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार हो चुके हैं। तो इस तरीके से आप देख सकते हो। तो अब हम इसे चलेंगे सर्व करने के लिए। फिर से मैं आपको एक बार यहाँ पे दिखा देती हूँ कि हमारे चावल कितने खिले खिले और बहुत ही ज़्यादा अच्छे बने हैं। तो आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें। कढ़ाई में बहुत ही झटपट बनकर तैयार हो जाती है। अगर आपके चावल हल्के से भी कड़े रह जाते हैं तो आप तुरंत कढ़ाई के ढक्कन को बंद करके उसके पाँच मिनट के लिए वैसे ही छोड़ देंगे, जिससे कि वो भाप से ही पक जाएगी। तो आपका परफेक्ट पुलाव बनके तैयार हो जाएगा। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें और आप भी एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें। Thank you.